Namaskar dosto, मैं डॉक्टर निखिल, आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज के इस विडियो में बात करेंगे बहुत ही इफेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन जिसका नाम है दोस्तों बायो कॉम्बिनेशन नंबर 4। चार प्रकार के ऐसे बायोकेमिक साल्ट्स होते हैं जिसको मिलाकर यह कॉम्बिनेशन बनाया जाता है। दोस्तों इसका यूज़ CONSTIPATION में किया जाता है, कब्ज में किया जाता है। यदि आपको काफ़ी लंबे समय से कब्ज की प्रॉब्लम है तो इस मेडिसिन का यूज़ आपको करना है। दोस्तों मैं इस वीडियो में आपको बायो कॉम्बिनेशन नंबर 4 के बारे में पूरी जानकारी दूंगा कि इसमें ऐसी कौन कौन सी वेरी इफेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन है जिसको मिलाकर यह कॉम्बिनेशन बनाया गया है, आपको यूज़ कैसे करना है, कब तक रेगुलरली यूज़ करना है और साथ में कौन सी very effective homeopathic medicine use करनी है जिससे आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिले और आपकी कब्ज की प्रॉब्लम पूरी तरह से ठीक हो जाए। तो चलिए दोस्तों देर न करते हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले यदि मेरे चैनल पे आप नए हैं, मेरा वीडियो आप पहली बार देख रहे हैं और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड कलर की बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन की घंटी को प्रेस कर दें ताकि आने वाली ऐसी ही हेल्थ रिलेटिव सारी जानकारी, सारी इन्फॉर्मेशन सबसे पहले आपको मिल सके। दोस्तों मैं अपने चैनल पर हेल्थ रिलेटिव, मेडिसिन से रिलेटिव, डिसीज से रिलेटिव वीडियो लेके आते रहता हूँ, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन की घंटी को प्रेस कर दें ताकि आने वाली ऐसी हेल्थ रिलेटिव सारी जानकारी, सारी इन्फॉर्मेशन सबसे पहले आपको मिल सके। चलिए दोस्तों बात करेंगे बायो कॉम्बिनेशन नंबर 4 के बारे में। दोस्तों यह बहुत ही इफेक्टिव कॉम्बिनेशन है। बायोकेमिक चार प्रकार के ऐसे साल्ट है जिसको मिलाकर यह कॉम्बिनेशन बनाया गया है जिसका नाम है दोस्तों CONSTIPATION. इसका यूज़ कब्ज में किया जाता है। यदि आपको कब्ज की प्रॉब्लम है तो इस कॉम्बिनेशन का आप यूज़ कर सकते हैं। यदि आपको काफ़ी लंबे समय से प्रॉब्लम है, आपने बहुत सारी मेडिसिन यूज़ कर ली है, आपका कब्ज की प्रॉब्लम आपकी ठीक नहीं हो रही तो आपको इस मेडिसिन का यूज़ करना है। दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे कि कौन-कौन से ऐसे बायोकेमिक साल्ट्स हैं जिसको मिलाकर यह कॉम्बिनेशन बनाया गया है। दोस्तों पहले नंबर पर इस मेडिसिन मिलाई गई है कैलकेरिया, कैलकेरिया फ्लोर। दोस्तों मैं पिक्चर लगा देता हूँ कॉम्बिनेशन की। चार प्रकार के ऐसे बायोकेमिक साल्ट्स हैं जिसको मिलाकर यह कॉम्बिनेशन बनाया गया है। दोस्तों पहले नंबर पर मिलाई गई है दोस्तों कैलकेरिया फ्लोर। कैलकेरिया फ्लोर बहुत ही इफेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन है। यदि आपको कब्ज की प्रॉब्लम काफ़ी लंबे समय से है, आपने काफ़ी मेडिसिन यूज़ कर ली है, इसके बाद भी आपकी CONSTIPATION ठीक नहीं हो रही तो कैलकेरिया फ्लोर उसमें बहुत ही अच्छा काम करती है। दोस्तों यदि आपको कभी कोई डिसीज़ हुई है, लॉन्ग टर्म आपको डिसीज़ हुई है और ठीक होने के बाद आपको CONSTIPATION की प्रॉब्लम हो गई है तो यह कैलकेरिया फ्लोर उसमें बहुत ही अच्छा काम करती है। यदि आंतों में सूजन आ जाती है तो कैलकेरिया फ्लोर उसमें बहुत ही अच्छा काम करती है। डाइजेशन को मजबूत करके CONSTIPATION की प्रॉब्लम को ठीक करती है, बहुत ही अच्छा काम करती है। दूसरे नंबर पर इसमें मिलाई गई दोस्तों काली म्यूर। काली म्यूर बहुत ही अच्छा काम करती है। यदि आपको मानसिक बेचैनी कभी बनी रहती है या आप मानसिक काम ज़्यादा करते हैं, बैठे बैठे रहने का ज़्यादा काम करते हैं, बैठने रहने के कारण आपको कब्ज की प्रॉब्लम होने लगी है, चिंता के कारण आपको कब्ज की प्रॉब्लम होने लगी है, तो काली फॉस उसमें बहुत ही अच्छा काम करती है जो इस कॉम्बिनेशन में मिलाई गई है। दोस्तों इसके बाद इसमें मिलाई गई है नाइट्राम्यूर। नाइट्राम्यूर कब्ज में बहुत ही अच्छा काम करती है। इसमें हमें क्या लक्षण देखने को मिलेंगे, पेशेंट्स का जो डाइजेशन होता है वह वीक होता है, चेहरे का कलर हल्का सा पीला हो जाता है, भूख प्रॉपर तरीका से नहीं लगती, वीकनेस बहुत ज़्यादा शरीर में आ जाती है, कमजोरी ज़्यादा आने के कारण जब शरीर में कमजोरी बहुत ज़्यादा आ जाती है, उसके कारण यदि आपको CONSTIPATION की प्रॉब्लम होने लगी है तो नाइट्राम्यूर उसमें बहुत ही अच्छा काम करती है, जो इस कॉम्बिनेशन में मिलाई गई है। बहुत ही इफेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन है नाइट्राम्यूर। दोस्तों इसके बाद इसमें मिलाई गई है साइलेशिया। साइलेशिया बहुत ही अच्छा काम करती है कब्ज में। स्पेशली आप इस तरह से समझ सकते हैं स्पेसिफिक मेडिसिन, जैसे आप जानते हैं नक्स भूमिका के बारे में, इसी तरह से साइलेशिया कब्ज में बहुत ही अच्छा काम करती है। इसमें कैसे लक्षण हमें देखने को मिलते हैं पेशेंट्स में, बहुत ही अच्छा काम करती है। स्टूल जो होता है हार्ड होता है, स्टूल पास करते समय बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, स्टूल ऑफेंसिव होता है, ब्लैकिश कलर का हमें कभी कभी देखने को मिलता है, उसमें साइलेशिया बहुत ही अच्छा काम करती है। इसमें जो भी मेडिसिन मिलाई गई है सब three X six X potency में मिलाई गई है। दोस्तों हमारे पास यहाँ पॉन्ड पैक में रखा हुआ है बायो कॉम्बिनेशन नंबर 4, मैं यहाँ पिक्चर लगा देता हूँ, आप देख लीजिए। मैं यहाँ 25 ग्राम की इसकी फाइल भी आती है, मैं यहाँ 25 ग्राम की डब्बी की फाइल लगा देता हूँ, आप 25 ग्राम की डब्बी ले लीजिएगा, आपको नज़दीकी होम्योपैथिक मेडिकल शॉप में मिल जाएगी। हमारे पास यहाँ पॉन्ड पैक में रखा हुआ है, आपको पॉन्ड पैक लेने की ज़रूरत नहीं है, आप छोटी फाइल ले सकते हैं 25 ग्राम की। दोस्तों अब आपने तो जाना यह कॉम्बिनेशन कितने इफेक्टिव है जो उसमें मिलाई गई है। दोस्तों अब बात करेंगे इसके dose के बारे में, इसका dose क्या है। दोस्तों इसका dose है 4 टैबलेट सुबह, 4 टैबलेट दोपहर में, 4 टैबलेट्स रात में। एडल्ट dose है, यदि छोटे बच्चे हैं तो 2 गोली सुबह, 2 गोली दोपहर में, 2 गोली रात में, कंटिन्यू 3 से 4 मंथ तक करना है। दोस्तों मैं आपको यहाँ क्लियर कर देना चाहता हूँ, यह एक प्रकार का सप्लीमेंट है, इसका यूज़ आपको कंटिन्यू 3 से 4 महीने करना है। होम्योपैथिक जब भी होम्योपैथिक मेडिसिन जब भी पेशेंट्स को प्रिस्क्राइब की जाती है तो उसके लक्षण के अनुसार प्रिस्क्राइब की जाती है। यदि आप कॉन्स्टिट्यूशनल TREATMENT लेना चाहते हैं, यदि आप कॉन्स्टिट्यूशनल TREATMENT किसी भी डॉक्टर से ले रहे हैं तो आप इस कॉम्बिनेशन का यूज़ कर सकते हैं, इसके कोई भी साइड इफेक्ट्स देखने को नहीं मिलेंगे। यदि आपके नक्स भूमिका से लक्षण पूरे मैच कर रहे हैं तो आप नक्स भूमिका और यह कॉम्बिनेशन नंबर 4 आपको यूज़ करना है, रिजल्ट बहुत ही अच्छे मिलेंगे और जो आपकी प्रॉब्लम है पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। यदि आपको लाइकोपोडियम के पूरे लक्षण मिल रहे हैं, लाइकोपोडियम के ऊपर मेरा वीडियो है, नक्स भूमिका के ऊपर मेरा वीडियो है, आप देख सकते हैं और लक्षण मैच करके आप मेडिसिन यूज़ करें कॉन्स्टिट्यूशनल और यह कॉम्बिनेशन साथ में यूज़ करें सप्लीमेंट के रूप में, आपकी कब्ज की प्रॉब्लम पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। मैंने बहुत सारे पेशेंट्सों में only for bio combination number 4 he prescribe करा है, कोई मेडिसिन प्रिस्क्राइब नहीं करी, बायो कॉम्बिनेशन नंबर 4 ही दे दिया है पेशेंट्स को, तो उसकी कब्ज की प्रॉब्लम पूरी तरह से ठीक हो गई। तो यह वीडियो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, यह मेडिसिन यह कॉम्बिनेशन आपको बता रहा हूँ। दोस्तों बायो कॉम्बिनेशन नंबर 1 से लेके बायो कॉम्बिनेशन नंबर 28 यह बायो कॉम्बिनेशन आते हैं। बहुत सारी ऐसी डिसीज़ है जिसमें यूज़ किए जाते हैं। मैं एक बायो कॉम्बिनेशन नंबर मेरा 1 पे एक वीडियो है जिसका यूज़ एनीमिया में किया जाता है, बायो कॉम्बिनेशन नंबर 2 का यूज़ अस्थमा में किया जाता है, बायो कॉम्बिनेशन नंबर 4 का यूज़ दोस्तों कब्ज में किया जाता है। बायो कॉम्बिनेशन नंबर 28 का यूज़ जन एज ए जनरल टॉनिक के रूप में किया जाता है। मैंने एक सीरीज बनाई है जिसमें आपको यह बायो कॉम्बिनेशन 1 से लेकर 28 तक पूरा अच्छी तरह से समझाऊंगा। यह एक सप्लीमेंट होते हैं जिसका आपको यूज़ करना है, जिससे आपकी प्रॉब्लम पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। जैसे एनीमिया की आपको काफ़ी लंबे समय से प्रॉब्लम है, आपने बहुत सारी मेडिसिन यूज़ कर ली, तो आप बायो कॉम्बिनेशन नंबर वन का यूज़ कर सकते हैं। जैसे मैं आपको बता रहा हूँ बायो कॉम्बिनेशन नंबर 4, यदि आप मेडिसिन बहुत सारी यूज़ कर लिए हैं तो यह बायो कॉम्बिनेशन नंबर जो है सप्लीमेंट के रूप में बहुत ही अच्छा काम करता है। आप यूज़ करें, आपको बहुत ही अच्छे और बहुत ही इफेक्टिव रिजल्ट देखने को मिलेंगे। दोस्तों बायो कॉन्स्टिपेशंट्स के ऊपर मेरा एक वीडियो है, मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक दे देता हूँ, एंड स्क्रीन में लगा देता हूँ, वह वीडियो आप ज़रूर देखिएगा। उसमें मैंने बहुत ही अच्छी तरीक़ा से मेडिसिन को समझाया है। नक्स भूमिका हो, नक्स भूमिका है, लाइकोपोडियम है, जो कॉन्स्टिपेशंट्स में यूज़ की जाती है। आपको लक्षण मैच करने हैं और सिंगल एक मेडिसिन यूज़ करनी है और बायो कॉम्बिनेशन नंबर चार यूज़ करना है। आपको बहुत ही अच्छे और बहुत ही इफेक्टिव रिजल्ट मिलेंगे और आपकी जो कॉन्स्टिपेशंट्स की प्रॉब्लम है काफ़ी लंबे समय से वह पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। दोस्तों आशा करता हूँ मेरे यहाँ वीडियो आपको अच्छा लगा है। यदि वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दें। यदि आपके परिवार में, फैमिली में किसी को कब्ज की प्रॉब्लम है काफ़ी लंबे समय से, तो यह वीडियो उन तक शेयर कर दें ताकि वह इस कॉम्बिनेशन का यूज़ करके, यह मेडिसिन का यूज़ करके अपनी प्रॉब्लम को हमेशा के लिए ठीक कर सकें। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।